नमस्कार दोस्तों, मैं हूं देव सैनी। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज अपन बारहवीं कक्षा का आरबीएससी का जो हिंदी अनिवार्य का पेपर है उसके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे। शुरू करते हैं खंड कैसे। सबसे पहला जो क्वेश्चन आया था वो देखो एक शासक से संबंधित आया था, वाजिद अली से संबंधित। पहला जो क्वेश्चन आया था वो आया था कि वाजिद अली शाह के शासनकाल की सामाजिक व्यवस्था को स्पष्ट कीजिए। देखो दोस्तों, इसमें क्या है कि जिसने सबसे ये प्रमुख रूप से उसका उत्तर माना जाएगा कि सभी क्या थे, विलासिता में डूबे हुए थे। तो यहाँ से जिन्होंने ये पंक्ति लिखी है वो उसका सटीक उत्तर माना जाएगा। दूसरा जो क्वेश्चन आता है वो आता है कि जीवन के किस किस क्षेत्र में आमोद प्रमोद का प्राधान्य था। तो देखो दोस्तों, इसमें क्या था कि जीवन के प्रत्येक विभाग में आमोद प्रमोद का प्राधान्य था। यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका उत्तर बिल्कुल सटीक माना जाएगा। आगे बात कर लेते हैं दूसरे प्रश्न की, पद्यांश से संबंधित। पद्यांश में यह था कि काव्यांश के माध्यम से कवि ने मनुष्य को क्या संदेश दिया है, कि कवि ने मनुष्य को यह संदेश दिया है कि कभी भी हमें घबराकर अपना मार्ग है वो कभी भी दूसरी ओर प्रस्थान नहीं करना चाहिए, बल्कि क्या करना चाहिए, जीवन में सदैव प्रगतिशील रहना चाहिए। ये उन्होंने कवि ने संदेश दिया है। दूसरा प्रश्न है कि कवि ने कौन-कौन से प्राकृतिक उपादानों के माध्यम से मनुष्य को जगाने का भाव उत्पन्न किया है। तो दूसरे में देखो, सूरज के माध्यम से, पवन के माध्यम से और पंछी के माध्यम से, इन सब माध्यम से मनुष्य को जगाने का भाव उत्पन्न किया है। अगला जो क्वेश्चन आता है वो खंड ख से संबंधित आता है कि मानव समाज के लिए भाषा का क्या महत्व है। तो मानव समाज के लिए देखो दोस्तों कि भाषा व्यक्ति के संप्रेषण का माध्यम है और बिना भाषा के कोई भी व्यक्ति है अपनी बात को किसी दूसरे के सामने प्रकट नहीं कर सकता, इसलिए भाषा का सबसे प्रमुख महत्व है, बहुत अधिक महत्व है। अगला जो क्वेश्चन है कि लिपि को परिभाषित करते हुए देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली भाषाओं के नाम। तो देखो, लिपि कोई भी भाषा है उसको लेखन के द्वारा हम प्रदर्शित करते हैं जिन चिन्हों के द्वारा, वो क्या कहलाती है, लिपि कहलाती है। और दो भाषा जो है देवनागरी लिपि की वो है हिंदी और संस्कृत। आधे आधे नंबर का था। अगला जो क्वेश्चन आता है वो पद परिचय से संबंधित आता है। इस क्वेश्चन में बहुत अधिक बच्चों की परेशानी हुई है कि यह यह शब्द का पद परिचय अपन देंगे तो ये कहेंगे कि यह सपेरा बहुत चतुर है। यह सपेरा यहाँ पे ना कि सर्वनाम है बल्कि क्या है, सार्वनामिक विशेषण है। तो यह शब्द सार्वनामिक विशेषण, उसके बाद में पुल्लिंग और एक वचन। उसके बाद में अगला जो है, मैं सवेरे उठा, मैं सवेरे उठा। तो यहाँ उठना जो क्रिया है वो क्या है, अकर्मक क्रिया मानी जाती है और पुल्लिंग और एक वचन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है, अभिधा शब्द शक्ति को उदाहरण सहित समझाइए। तो अभिधा शब्द शक्ति देखो, जहाँ जिस शब्द शक्ति में हमें लोक प्रसिद्ध या मुख्य अर्थ प्राप्त होता है वहाँ सदैव अभिधा शब्द शक्ति मानी जाती है। उदाहरण के लिए अपन कह सकते हैं, राम आम खाता है, गीता गाना गाती है, ठीक है। ऐसे सीधे सीधे उदाहरण अभिधा शब्द शक्ति के माने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अलंकारों से संबंधित उपमा व रूपक अलंकारों को उदाहरण सहित समझाइए। तो उपमा अलंकार में देखो, उपमेय को उपमान के क्या माना जाता है, समान माना जाता है, वहाँ सदैव उपमा अलंकार होता है। जैसे चंद्रमा सा कांतिमय मुख रूप दर्शन है तुम्हारा, कि मुख को किसके समान माना गया है, चंद्रमा के समान, ठीक है। दूसरा है रूपक अलंकार। तो रूपक अलंकार के लिए अपन ये कहेंगे कि उपमेय व उपमान को एक रूप में मान लिया जाता है, वहाँ सदैव रूपक अलंकार माना जाता है। उदाहरण के लिए अपन ये कह सकते हैं कि पायो री मैंने राम रतन धन पायो, या स्नेह रूपी सुरा का पान करता है, जैसे हरिवंश राय बच्चन का है, तो वहीं स्नेह रूपी सुरा भी ये उदाहरण उसका सटीक माना जाएगा। अगला आता है पारिभाषिक शब्दावली से संबंधित। तो ये जो थीसिस है, पहला थीसिस, थीसिस में देखो इसका जो अर्थ माना जाता है वो माना जाता है शोध ग्रंथ या शोध प्रबंध। इसका सटीक जो अर्थ है वो ये माना जाएगा शोध प्रबंध या शोध ग्रंथ, खोज ग्रंथ से संबंधित भी माना जाता है। अगला दूसरा है विजिलेंस। विजिलेंस का अर्थ होता है नियमित भी कहते हैं कुछ, लेकिन सटीक जो उत्तर होगा वो होगा सतर्कता, ठीक है। उसके बाद में जो क्वेश्चन आया था वो आया था पत्थर से संबंधित। पत्थर से संबंधित जो प्रश्न था वो दोस्तों आपके बारहवीं कक्षा के आउट ऑफ सिलेबस था, सिलेबस में नहीं था क्योंकि परिपत्र सिलेबस में नहीं जोड़ा गया था। अब एग्जामिनर पे निर्भर करता है कि वो किस प्रकार इसमें आपको नंबर देता है। बाद में निबंध आया था, तीन सौ शब्दों में लिखना था, अच्छे सुंदर सुंदर निबंध जोड़े गए हैं। दस नंबर का जो क्वेश्चन आया था वो आया था पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या। इसमें देखो एक नंबर प्रसंग का, दो नंबर व्याख्या का और एक नंबर विशेष का, ऐसे चार भागों में उसको बांटा गया है। पहली जो व्याख्या थी वो थी बिन गोपाल बेरिन भई कुंजे, सूरदास के भ्रमर गीत से ये ली गई है, गोपियों के संवाद है यहाँ पे। दूसरा है कविता एक उड़ान है। ये जो व्याख्या है वो ली गई थी कविता के बहाने कुंवर नारायण जो है उनकी ये कविता है, उसमें से ये पद लिया गया था। अगला प्रश्न आता है वो आता है गद्यांश की सह प्रसंग व्याख्या। वही चार प्रकार के नंबर है, चार नंबर का है। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जो आपके अध्याय जोड़ा गया था उसमें से लिया गया है ये। उसके नीचे प्रजातंत्र वाला है जो सफल प्रजातंत्र के लिए आवश्यक शर्तें डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जो चैप्टर था उसमें से लिया गया है। बाद में बात कर लेते हैं अपन बारह नंबर के प्रश्न की, जो कि चार नंबर का था, तौलिया एकांकी वाला। देखो इस तौलिया एकांकी में क्या है कि आडंबर व खोखलेपन को अभिव्यक्त किया है। इसको आपको क्या करना था, थोड़ा सारगर्भित लिखना था, क्योंकि इसमें उदाहरण से समझाना था कि कैसे मधु और वसंत एक दूसरे को चिढ़, एक तरफ जो मधु है वो क्या करती है, दिखावापन करती है सफाई का बहुत अधिक, और एक तरफ बसंत है वो उन, उसकी उन बातों से चिढ़ता है। तो उसमें पूरी एकांकी के द्वारा आडंबर जो मानते हैं सफाई का बहुत अधिक, उसको दर्शाया गया है, बहुत सुंदर वर्णन किया गया है, उसी के आधार पर लिखना था। अगला प्रश्न बाजार वाला है, बाजार दर्शन से संबंधित जैनेन्द्र कुमार का। उसके आगे बिहारी के दोहों के आधार पर नीति व भक्ति को समझाइए। तो बिहारी का जो चैप्टर था उसमें बिहार कवि बिहारी कहा जाता है कि नीति भक्ति और श्रृंगार में उनको बहुत अधिक मान्यता प्राप्त थी। उसी के आधार पे एक आध भक्ति का दोहा जोड़ के उसको पूर्ण रूप से समझाना था। ठीक है, चालीस अस्सी शब्द सीमा थी इसकी। बिहारी के चैप्टर में से आप एक आध दोहा भी लिख सकते थे, उसको सुंदर रूप में लिखना था। आत्म परिचय कविता की मूल संवेदना। देखो आत्म परिचय जो है कवि हरिवंश राय बच्चन का जो चैप्टर था उसमें एक आ गया था। कवि हरिवंश राय बच्चन ने कहा था कि जीवन में क्या आता है, सुख दुख कठिनाइयाँ सभी के जीवन में आती रहती है, लेकिन व्यक्ति को सदैव अपने जीवन को क्या है, आनंद और हर्ष और उल्लास और प्रेम के सहारे अपने जीवन को क्या करना चाहिए, यापन करना चाहिए। तो उसकी मूल संवेदना यही मानी जाती है। उसको थोड़ा सा विस्तृत रूप में आपको लिखना था अस्सी शब्द में। अगला जो है वो है मारिए आशा सापनी जिस जिन डसिया संसार। इस पंक्ति में देखो कबीर दास की ये पंक्ति ली गई है। ये यहाँ पे इस पंक्ति में ये कहा गया है कि मारिए आशा सापनी। कबीर दास ये कहता है कि ये व्यक्ति की जो आशा रूपी जो सर्पिणी है ना, उसको क्या है, ख़त्म कर देना चाहिए, क्योंकि इस आशा रूपी सर्पिणी ने पूरे संसार को डस लिया है। कबीर दास ने कहा है कि व्यक्ति को <clears throat> इसकी ताकि औषध तोष है, अर्थात इसकी औषधि है वो है संतोष है, संतोष रखना चाहिए और संतोष के द्वारा ही इसको क्या करना चाहिए, ख़त्म कर देना चाहिए, मार देना चाहिए आशा को। अगला क्वेश्चन है, राजिया ने कवि बुरे व अच्छे मित्र में क्या लक्षण बताए? तो यहाँ देखो राजियारा सोरठा में कृपाराम जी ने ये कहा है कि बुरा और अच्छा मित्र में ये फ़र्क होता है कि अच्छा मित्र प्रत्येक कठिनाई या प्रत्येक समय में क्या करता है, व्यक्ति के साथ रहता है, और बुरा जो मित्र है वो क्या करता है, कठिन समय में या दुख के समय में साथ नहीं देता है, छोड़ देता है। ठीक है, हरि अर्जन रे हेत रथ कर हाँ क्यों राजिया, यहाँ पे उदाहरण दिया गया था आगे कृपाराम जी के द्वारा। अगला प्रश्न है कि हाँ, इन सब की आंखें किसी के आगे शब्द रहित, संकल्प रहित मौन प्रार्थना में खुली। यहाँ प्रस्तुत पंक्ति किसके लिए? गडरिये के लिए ये कही गई थी पंक्ति। इस पंक्ति में ही कहा गया था कि कैसे जो है भेड़ चराने वाले हैं वो आकाश में पूर्ण रूप से देखते रहते हैं, प्रकृति के ऊपर ही निर्भर रहते हैं, उसके संबंध में ये पंक्ति कही गई थी। अगला प्रश्न आता है, ठेले पर हिमालय पाठ के आधार पर पर्वतीय क्षेत्रों के प्राकृतिक सौंदर्य। देखो यहाँ पे बहुत हिमालय का बहुत सुंदर स्नोफॉल, जब बर्फ़ पड़ती है वहाँ का सुंदर जो प्रकृति का वर्णन किया गया था उसको आपको लिखना था थोड़ा सा अपने शब्दों में सटीक जवाब। अगला जो प्रश्न आता है वो आता है कबीर दास अथवा कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर के व्यक्तित्व एवं कृतित्व का परिचय दीजिए। यहाँ पे देखो दोस्तों, आपको एक कोई भी कवि है या लेखक है उसका आपको पहले तो उसकी व्यक्तित्व अर्थात जीवन के बारे में लिखना था और फिर उसकी कृतित्व अर्थात जो साहित्यिक रचना है, रचनाएं हैं, उनका थोड़ा सा वर्णन लिखना था। जैसे कबीर दास जी का तेरह सौ अट्ठानवे में जन्म, पंद्रह सौ अठारह में मृत्यु, माता पिता का नाम लिख दिया। उसके बाद में जिन्होंने उसकी बीजक बीजक रचना को तीन भागों में बांटा गया, साखी, शब्द, रमैनी। फिर साखी में क्या है, जैसे उनके पद जोड़े गए हैं, ये सब जिन्होंने लिखा है वो उसका सटीक जवाब माना जाएगा। बिल्कुल सही, चार नंबर माने जाएंगे उसके। रहीम ने सज्जन व्यक्ति को बार बार बनाने के लिए क्यों कहा गया? रहीम दास जी ने देखो इस सज्जन व्यक्ति के बारे में कहा गया कि जिस प्रकार कोई मोतियों की माला क्या होती है, अगर सौ बार भी टूट जाती है तो हम क्या करते हैं, उसको बार बार पिरोते ना, उसी प्रकार सज्जन व्यक्ति हमसे अगर चाहे कितनी बार रूठ जाए उसको हमेशा मनाना चाहिए, क्योंकि वो हमेशा हमेशा क्या देता है, अच्छा ही। यहाँ देखो, यहाँ कौन है यह झोपड़ी ने जो चाहे ले ले, प्रस्तुत वाक्य किसने किससे कहा। यहाँ पे जो ममता वाले चैप्टर से लिया गया है, इसमें ममता जब जो अकबर है उसका सेनापति घूमता घूमता हुमायूं की बात रखने के लिए वापस आता है, वहाँ देखते देखते उस जगह को, तब उस सेनापति से ममता कहती है। अगला है वो है पीयूष प्रवाह से ये जोड़ा गया है भाग जो खंड ख गया आता है वो कि हट जा जीने जोगिए, हट जा कर्मा वालिए, हट जा पूता प्यारिए, बच जा लंबी उम्र वालिए। प्रस्तुत शब्द कौन और क्यों कह रहा है? देखो जब होरा और सूबेदार लहना सिंह का छोटे से बचपन का वर्णन होता है, तब वहाँ क्या है कि एक बार जब वो मार्क बाज़ार में जाते हैं, दुकान पे रहते हैं, तो वहाँ कोई घोड़ा बिगड़ जाता है, तो वो तांगा वाला है ये शब्द कहता है, क्योंकि उसका तांगा बिगड़ जाता है, तब ये पंक्तियाँ उनके मुख से कही गई थी। बलवान से भिड़ंत पाठ्यांश से हमें क्या शिक्षा मिलती है? देखो, महात्मा गांधी वाले चैप्टर से प्रश्न लिया गया है, इसमें ये कहा गया कि बलवान से भिड़ंत पाठ्यांश से, इस पाठ्यांश से हमें ये शिक्षा मिलती है देखो कि कभी भी हमें अगर हमारे साथ अन्याय हो रहा है तो हमें उसके खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए, अर्थात दबकर नहीं रहना चाहिए, क्योंकि हम अपनी आवाज़ नहीं उठाएंगे तो सदैव क्या होगा, हमारी जो इच्छा है उनका हनन होगा, हमें जो काबिलियत है उसका भी क्या होता है, हनन होता है। वहाँ पे जोहान्सबर्ग के उदाहरण के जो पुलिस स्टेशन था उसके माध्यम से उदाहरण के द्वारा समझाया गया था महात्मा गांधी वाले पाठ्यांश से। अंत में ऐसा निर्मम सत्य उद्घाटित हुआ जिसकी कल्पना भी मेरे लिए संभव नहीं थी। लेखिका ने ऐसा क्यों कहा? देखो, जब गाय, जो गोरा गाय थी, उसको जो दूध दूहने वाला था उसने क्या किया, अपने लालच के लिए क्या किया, गुड़ में सुई चुभोकर खिला दी थी। तब जब अंत में लेखिका को पता चलता है तो लेखिका ने ये पंक्तियाँ कही थी। अगला है, मैं राम के लिए तड़पता हूँ वह मेरे लिए। तुलसीदास का अंतर्द्वंद्व है। देखो यहाँ पे मानस का हंस से लिया गया है कि मैं राम के लिए तड़पता हूँ वह मेरे लिए, अर्थात रत्नावली। तुलसी स्वयं अंतर्द्वंद्व में फंसे जाते हैं, जब शयन कक्ष में वो आराम करते रहते हैं, लेटे रहते हैं, तब का है ये कि वह सोचते रहते हैं कि मैं श्री राम को प्राप्त करने के लिए तड़पता हूँ दिन रात, और मैं जो रत्नावली है वो मुझे प्राप्त करने के लिए तड़प रही है। कहीं ये तो नहीं है कि रत्नावली को मैं अपने पास रख लूँ तो मुझे मेरे राम दयालु हो जाए और मिल जाए। उनके मन में ये अंतर्द्वंद्व रहता है और उनको वो नींद तक नहीं आती है उस दिन। अगला है, एलिफेंटा की गुफाएं एलोरा की गुफाओं से किस प्रकार भिन्न है, इसमें प्राकृतिक व शिल्प सौंदर्य को लिखिए। देखो एलिफेंटा की गुफाएं और एलोरा की गुफाओं को अलग अलग प्रकार से प्राकृतिक और शिल्प सौंदर्य है। इनमें ये वर्णन इस प्रकार करना था कि प्राकृतिक और शिल्प, प्रकृति के अनुसार क्या है कि एलिफ एलोरा की जो गुफाएं हैं उनको बड़े शिलाखंड को काट कर उनके अंदर बनाई गई है। उनमें जैसे बौद्ध गुफाएं हैं, हिंदू गुफाएं हैं, जैन गुफाएं हैं, वो लगातार है, कुछ गुंबद है, अंदर कलाकृति बनाई गई है, शिल्प सौंदर्य है उनका, सुंदर कलाकृतियों का ये लिखना था। एक तरफ एलिफेंटा की गुफाएं हैं, वो सौराष्ट्र महाराष्ट्र के पास की है, जो कि एलिफेंटा का सुंदर चित्र है, एक हाथी की गुफा है, शिवजी का मंदिर है, कैसे वहाँ पे नटराज जो रूप होता है शिवजी का वो दर्शाया गया है। तो इस प्रकार की उनका विस्तृत वर्णन आपको करना था, अलग अलग टुकड़ों में दो प्लस दो प्लस दो।
अंतिम जो अपन बात कर लेते हैं वो कर लेते हैं कुछ संवाद सेतु के प्रश्नों की। संवाद सेतु के प्रश्नों में देखो दोस्तों, पहला है समाचार लेखन में इंट्रो क्या है। तो समाचार लेखन में जो प्रथम आरंभिक जो पंक्तियाँ होती है वो क्या कहलाती है, इंट्रो। इनका महत्व है, लिखिए इस, इनका महत्व देखो इसलिए है क्योंकि इससे क्या होता है कि पाठकगण होते हैं उन पे सीधा प्रभाव पड़ता है और वो उस न्यूज़ को या जो भी लिखा हुआ है उसको पढ़ने के लिए आतुर हो जाते हैं। ठीक है, फीचर लेखन को परिभाषित करते हुए फीचर के मानवीय रुचि परक कोई भी चीज़ें होती है वो क्या कहलाती है, फीचर लेखन कहलाती है। मतलब ऐसी चीज़ें जो क्या होती है मानव की रुचि बढ़ाती है वो फीचर लेखन कहलाती है। ठीक है, फिर उसके प्रकारों की अपन बात कर ले तो चार प्रकारों में समाचार फीचर कह सकते हो या खेल कूद से संबंधित खेल कूद फीचर, विज्ञान फीचर, मानवीय रुचिपरक फीचर, ऐतिहासिक फीचर, बहुत सारे इनके प्रकार हैं। साक्षात्कार को परिभाषित करते हुए साक्षात्कार के प्रकार लिखिए। देखो साक्षात्कार में अपन ये कहेंगे कि कोई भी साक्षात्कार या भेंट, अपन कह सकते हैं उसको भेंट, कि पत्रकार या लेखक कोई व्यक्ति है उससे सवाल जवाब करता है वो क्या कहलाता है, साक्षात्कार कहलाता है। साक्षात्कार दो प्रकार के माने जाते हैं। पहला जो है वो है परीक्षा हो या नौकरी से संबंधित कोई साक्षात्कार इंटरव्यू लिया जाता है, और दूसरा होता है टीवी, रेडियो, समाचार पत्र आदि में कोई रिपोर्टर है वो साक्षात्कार लेता है। अंतिम दो क्वेश्चन में अपन ये कहेंगे, साठ शब्द में लिखना था इनका उत्तर कि रिपोर्ताज व यात्रा वृत्तांत। रिपोर्ताज देखो क्या होता है, कोई रिपोर्ट होती है उसका विस्तृत या साहित्यिक रूप होता है ना, वो रिपोर्ताज कहलाता है। ठीक है, और यात्रा वृत्तांत के बारे में अपन ये कहेंगे कि यात्रा से संबंधित कोई भी पूर्ण रूप, बड़ा रूप में वर्णन, साहित्यिक रूप में वर्णन किया गया है किसी भी यात्रा का शुरू से लेकर अंत तक का, वो यात्रा वृत्तांत कहलाता है। कुछ उसको विस्तृत रूप में और भी लिख सकते हैं अपन। और अंतिम क्वेश्चन है, डायरी लेखन को स्पष्ट करते हुए उसके महत्व को समझाइए। तो डायरी लेखन देखो कई तरीके से महत्वपूर्ण होती है, उसके महत्व को बताना था। इस प्रकार समाज सेतु के प्रश्न थे। अगर आपने इस तरीके से प्रश्नों के उत्तर किए हैं तो मैं आप कामना करता हूँ कि आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।